Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it.
Hello Everyone, सो आज भी मैं आपके साथ कुछ क्विक DIY शेयर करने वाली हूँ। सो चलिए फिर वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सो, इस DIY के लिए मैंने ये बैडमिंटन का रैकेट लिया हुआ है। ये बहुत टाइम से पड़ा हुआ था, आज मैं उसी को यूज़ करने वाली हूँ। और साथ में कुछ कार्डबोर्ड के पीस कट कर लिए थे, उन्हें रेडी कर लिया है और आपस में स्टिक कर लूँगी। सो, ये जो सारी स्टेप थी वो बहुत बेसिक स्टेप है, मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ, तो उसे मैंने फटाफट से कर लिया है। Now important thing कि मैंने इसमें बैडमिंटन क्यों लगाया है, ताकि इसे सपोर्ट मिल सके। एक्चुअली बैडमिंटन बहुत टाइम से पड़ा हुआ था तो उससे ही मैंने इस पर सपोर्ट के लिए यूज़ किया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप डायरेक्टली कार्डबोर्ड से भी बना सकते हैं, ये सेम ही रहेगा। सो, सारा बेस स्ट्रक्चर बनाने के बाद मैं इसकी डिज़ाइनिंग वाला काम कर रही हूँ। सो, पहले मैंने कुछ लाइंस ड्रॉ कर ली है और उसके बाद मैं इसमें कलर्स करूँगी। सो, अभी आपके माइंड में आ सकता है कि चलो इसको स्किप करते हैं और आगे हम देखते हैं कि एंड में कैसा लग रहा होगा, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसे स्किप बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि बेस हम तो कैसे भी बना लेते हैं, लेकिन जो उसकी डिज़ाइनिंग वाला पार्ट होता है वो ही बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है और फाइनल आउटपुट तो हमें डिज़ाइन से ही आने वाला है। और जब भी हम डिज़ाइनिंग का काम करने बैठते हैं ना, तो उसमें हमेशा डिफ़िकल्टी होती है, क्या डिज़ाइन बनाए, क्या अच्छा लगेगा क्या नहीं, ये सब हम सोचते रहते हैं। तो इसलिए आप इन डिज़ाइंस को ध्यान से देखिए, क्योंकि जब मैं भी बनाने बैठी थी तब मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसमें क्या बनाऊँ। बहुत एनालिसिस करने के बाद में मैंने ये इसमें डिज़ाइन बनाया है जो कि परफेक्ट लग रहा है। तो मैंने आधा काम तो कर दिया है, अगर आप इसे रिक्रिएट करते हैं तो डिज़ाइन के बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो, मैंने इसे फटाफट से कंप्लीट कर लिया है एंड इसके बाद मैं इसमें जूट रोप लगा रही हूँ and that is not optional. अगर आप इस तरह का कुछ DIY बनाते हैं तो उसमें जूट रोप तो आपको लगाना ही चाहिए, इससे ये बहुत ही सुंदर लगता है और एक इन्हेंसमेंट आ जाता है आपके प्रोजेक्ट में। एंड इसके बाद इसको थोड़ा सा रस्टिक लुक देने के लिए मैंने थोड़े से स्ट्रोक्स डाले हैं इसमें, ब्राउन कलर, ब्लैक कलर और थोड़ा सा वाइट कलर, इस तरह से थोड़े थोड़े से स्ट्रोक्स डाले हैं मैंने ड्राई ब्रश की हेल्प से। एंड इसके बाद ये DIY रेडी हो गया है। इसका फाइनल आउटपुट मैं आपको एंड में दिखाऊंगी। Now for next DIY मैंने इसके लिए भी कार्डबोर्ड ही लिया है और इसमें सबसे पहले मैं एक रफ स्केच ड्रॉ करूँगी अगेन। तो ये जो लैपटॉप वाले बॉक्सेस होते हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, जो जो भी DIY हम बनाते हैं ना, अगर उसमें इस तरह के बॉक्सेस का यूज़ करेंगे तो वो काफ़ी स्टिफ होते हैं। तो वही मैंने यहाँ पर यूज़ किया है और इसके दो टाइप के पैटर्न्स कट कर लूँगी। एक में मैंने बेस बनाया है और दूसरे कार्डबोर्ड से मैं इसकी टेल बनाऊँगी। सो ये भी एक बड़ी टाइप की एक फ़िश बन रही है जो भी रॉ होने वाली है। इसके बाद इसके जो कॉर्नर्स हैं उसे मैं मास्किंग टेप से कवर कर लूँगी। मास्किंग टेप हम इसलिए लगाते हैं ताकि इसके जो कॉर्नर्स की ओपन एरिया है वो सील हो जाए और हमारा जो प्रोडक्ट है वो और सुंदर बने। अगर आपके पास मास्किंग टेप नहीं है तो टिश्यू पेपर से भी आप इसे कवर कर सकते हैं। ग्लू और वाटर का मिक्सचर बनाना है और जस्ट उसे पेस्ट कर देना है। इसके बाद मेरे ये दोनों पीस रेडी हो गए हैं। अब मैं इन्हें स्टिक कर लूँगी आपस में। तो इन्हें इस तरह से ग्लू की हेल्प से स्टिक करना है एंड जस्ट रहने देना है।
इसके बाद हम इसकी डिज़ाइनिंग का पार्ट करेंगे। So again designing is very important, colour combination is very important. अभी सारी फ़िश वगैरह है जो कि कोस्टल थीम और Beach Theme से रिलेटेड होती है, सो ब्लू कलर तो चाहिए ही इसमें। एंड येस, इसको थोड़ा सा रस्टिक लुक देने के लिए मैंने कुछ स्ट्रोक्स डाले हैं, ब्राउन कलर यूज़ किया है, ऑरेंज कलर यूज़ किया है एंड मैंने वाइट कलर भी यूज़ किया है। और यहाँ पर आपको यूज़ करना है ड्राई ब्रश, क्योंकि ड्राई ब्रश से ही अच्छे स्ट्रोक्स आते हैं। सो ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। And again jute rope is must. यहाँ पर भी अगर आप जूट रोप लगा देंगे तो काफ़ी सुंदर लगेगा, ये इन्हांस हो जाएगा आपका प्रोजेक्ट, बहुत ज़्यादा सिंपल भी नहीं लगेगा और क्लासी भी लगेगा। एंड इसमें मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया है, सिंपली चीज़ों से ही इसे बना लिया है और देखा ना आपने फटाफट से बन गया है ये। और इसको देखकर ऐसा लग रहा है कि रस्टिक वुड से बना हुआ है। सो जैसा मुझे चाहिए था ये वैसे ही बनकर आया है। इसका मैं आउटपुट आपको आगे दिखाऊंगी और इसका पार्ट वन भी मैंने शेयर किया हुआ है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो भी देखिए और आगे भी इसके नेक्स्ट पार्ट आते जाएंगे। सो ये DIY यहाँ पर कंप्लीट हो गया है और आप एंजॉय कर सकते हैं इसका फाइनल रिवील। स्टाइलिंग videos मैं बाद में शेयर करने वाली हूँ। सो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.
Thought that you should know. I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive.